हेलो स्टूडेंट्स अपना गुल को यूटीब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है डियर स्टूडेंट्स मेरा नाम है लोकेंदर राजावत और आज हम पढ़ने वाले हैं अमारे क्लास एट नाओ देबेच के NCRT Solutions में जो exercise 1.2 है उसका पहले और दूसरे questions के solution हम आज देखने वाले हैं आगे के lectures में हम लोग बाकी के questions को भी solve करेंगे लेकिन इससे पहले आप लोगों से request है कि अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे concept videos नहीं देखे हैं तो जो total 14 lectures आप लोगों के लिए अपलोड कर दिये हैं उनको आप पहले देखिए और जिससे आप लोगों को concept अगर अच्छे से समझ में आ जाएगा तो इन questions को आप लोगों को समझने में आसानी होगी तो चलिए शुरू करते हैं तो जो हमारा पहला question है NCRT की 1.2 exercise का वो दिये दियागा है represent these numbers और number line मतलब यह कुछ numbers हमारे को दिये में दो numbers इनको number line पे represent करने हैं यहां में डाइडेक्ट उसको apply करके बता रहा हूं आप लोगों को कि कैसे हम यहां पे क्या करेंगे number line पे इस number को इस number को represent करेंगे तो वहां पे आप लोगों को 3 step समझाई कि इसको solve करने की पहली step तो यह है कि number line बना कि वो section पता करो जिस section में यह number to like करेंगा तो देखो यह एक पहले बात तो positive बनाता हूं यहां प मतना है और कि सवे werogenे चोटा है चोटा है तो जब भी न्यूमेडर बड़ा होता है तो वह जो भी नंबर होता है वह ओरेड़ी वन से बढ़ा हो यह चीज आप लोगों को मैंने पहले भी कई रूप में समझा रख तो आप इसको इस तरीके से क्या कर सकते हो यह अंदाजय से भी लगा सकते हो फोर वन जा फोर होगा अगर सेवन की तो बड़ा होगा लेकिन 2 से क्या होगा छोटा होगा तो मतलब यह समझ में आगे हमारे को कि 1 और 2 के बीच में कहीं ना कहीं लाई करेगा फिर step 1 यह हमारी खतम होगे section पता कर लिया हम इस टेप 2 में क्या करते हैं इसका जो denominator से denominator जो दिया हुए denominator के बराबर उस section के टुकड़े कर लेते हैं तो इसके denominator 4 है तो इसके चार पार्ट्स कर लिया हम अब एको ध्यान से समझना इस 1 को मैं क्या बोल सकता हूँ क्या इस वन को मैं 4 अपन 4 बोल सकता हूं मैं 4 को लहां ख्यार क्या क्या है क्योंकि यहां पर agenda कितना है इस 8 को क्या मैं 8 अपन 4 बोल सकता हूं एसी 2 को क्यों क्यों यह पर 8 में 4 से डिवाई करें टू आए गा अभ libro aí कोkr विया ठीग जो है उसके पार्ट से तो यह 4 upon 4 है यह क्या होगा 5 upon 4 होगा यह 6 upon 4 होगा और यह वाला point क्या होगा 7 upon 4 होगा और हमें देखो क्या करना है 7 upon 4 ही तो represent करना है तो यह 7 upon 4 है वो हमारा क्या होगा कहीं न कहीं 1 और 2 के बीच में यहां पर लाइक करेगा आई होब यह चीज आप लोगों को समझ में आ गई होगी सिमिलार इसके इसके नमबर वेल्यू को अगर देखे माइनस को भूल गयाता है तो 5 अपन 6 में 5 छोटा है 6 बढ़ा है और जब भी नियूमेरेटर छोटा है डिनोमेरेटर बढ़ा ह होता है तो इसका चोटा निकल आता है तो यह चोटा होगा बढ़ा होगा इसलिए क्या करेगा और यह माईनस वन से तो क्या है बड़ा है लेकिन 0 से क्या है छोटा POLर में हो गई माईनस से 0 के बीच में लाए करेगा तीक वियुव यह बात आप लोगों को समझ में आ गई हो अब इस 6 को, इस 0 को कहा लिख सकते है, 0 upon 6, इसको कहा लिख सकते है, minus का 6 upon 6, फिर ये कितना बनेगा, 1 upon 6, minus का, ये कितना बनेगा, minus का 2 upon 6, minus 3 upon 6, minus 4 upon 6, और minus 5 upon 6, और minus 6 upon 6, या निकि 6 में 6 से divide करेंगे, 1 आएगा, तो इसका result कितना आएगा, अब हमें क्या करना है, जो find करना ह वो क्या है होगा वो वाला point यहां होगा तो यह minus 5 upon 6 कहां लाई करेगा यहां लाई करेगा I hope यह चीज भी आप लोगों को समझ में आ गई होगी similar question है यह वाला इसको हमें वो करना है represent करना है तो पहले बात तो negative है साथ में क्या है numerator क्या है अगर हम इसको only इसको देखे 2 5 और 9 को ठीक है अगर इसको देखे तो यह सारे के सारे 11 से छोटे है मतलब इसका रिजल्ट होगा वो अगर negative होगा तो किसके बीच में करेगा minus 1 से बढ़ा होगा और 0 से छोटा होगा मतलब यह तीनों के तीनों जो numbers है क minus 9 upon 7 यह किसके बीच में लाई कर रहेंगे यह वाइस से बढ़ा होता मतलब यहां पर numerator बढ़ा होता दिनों मेंटर से तो यह इस से इदर आता और अगर यह positive होते तो 0 से बढ़ा होता लेकिन अब 1 से भी बढ़ा होता लेकिन अभी यह क्या होगा 0 और minus 1 के बीच में कहीं न 3,4,5,6,7,8,9,10 और 11 हो जाएगा है तो 0 को क्या लिख सकते हैं 0 upon 11 और minus 1 को क्या लिखा जा सकता है minus 11 upon 11 11 बन जा 11 है तो minus का बना जाएगा फिर यह वाला point क्या होगा minus का 1 upon 11 minus 2 upon 11 minus 3 upon 11 minus 4 upon 11 minus 5 upon 11 जगे कम है इसलिए मैं एक साइड में कुछ लिख रहा हूं दूसरे साइड म मैं कुछ नमबर्स को लिख रहा हूं minus 7 upon 11 minus 8 upon 11 minus 9 upon 11 minus 10 upon 11 minus 11 upon 11 अब हमें किस-किस को रिपरेजेंट करना है उसको हम देख लेते है minus 2 upon 11 तो कहां बनेगा यहां बनेगा minus 5 upon 11 वो कहां होगा यहां होगा minus 9 upon 11 वो कहां होगा यहां होगा तो I hope यह आप लोगों को समझ में आ गय देखने वाले, solution देखने वाले, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लागा तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को सेर कीजिए, कोमेंट जरूर कीजिए, और चेनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, तब तक के लिए, thank you.